सूरा मेरे मज़ पमान तक्ठण फिर मेनी सिखा पधिंसमादियानी बुद्धन ऐसा बताया जाता है कि जब-जब भारत में बहुत ज़्यादा अंधिरा रहेगा, बहुत ज़्यादा पाप रहेगा, बहुत ज़्यादा शोशन रहेगा, बहुत ज़्यादा लोग परिशान होंगे, बहुत ज़्यादा लोग मारे जाएंगे, बहुत ज़्यादा लोग बीमार होंगे, पापी यहाँ पर नंगा नाच करेंगे, तब-तब यहाँ धम आता है, और इस धम्म को आने का जो रास्ता है वो धम्मिक लोग बनाते हैं अपने संग के थुरू, अपने संग के द्वारा ऐसा पैले भी हुआ और ऐसा होने की जो घोशना है, वो बुद्ध ने बहुत दूट तक देखते हुए की और वो जो साइकल है, पूरा का पूरा लगबग पच्चिस सो साल में पूरा होता है यानि 25 सालवाद फिर पाप का नास होता है और फिर पुन्य का यानि की अच्छे कामों का अच्छे लोगों का समय आता है और वो समय लगबग पिछले 1956 से जब से बावा साब ने धम का संग का और बुद्ध का और बोध का और बोधी का हमें ग्यान दिलाया है तब से उस तरफ हम बढ़ रहे हैं कहने को ये बात बड़ी अजीब सी लग सकती है कोई आदमी कह सकता है कि ये किस तरह का mathematics है या किस तरह की बात है पर वो जो बताया जाता है यदा यदा ही जब जब पाप बढ़ेगा तब तब धम आएगा ये बिलकुल ठीक है क्योंकि जब पाप बहुत ज़्यादा बढ़ता है तो उसके बढ़ने की जगेख खतम हो जाती है तो फिर लोग जब तरहिमान होते हैं तो धम का उदै हो जाता है और लोग धम की तरफ बढ़ जाते है और जब धम अपने चरम पे होता है तो फिर लोग पाप की तरफ बढ़ना सुरू हो जाते हैं, यह साइकल चलता रहता है, धमका पाप का पाप का धमका, मगर इस पूरे साइकल को चलाने के लिए संग की आवशक्ता पड़ती है, बिना संग के ना तो पाप बढ़ सकता है और ना ही पुन्ने बढ़ सकता है, दो अब जो बढ़ रहा है उसमें कुछ लोगों का समु है जो इस चीज़ को बढ़ाता है, जो गलत बात को भी परचारित करता है और गलत बात को दिमाग में डालता है, और बुद्ध के समय जब सारे के सारे लोग इखटे होते थे तो उस समय अच्छी बातों को लोग संग होता था और जो वम वंती वमन वमन यानि जो विपरीत धारा की लोग होते थे जो उल्टे होते थे वो अपना संग चलाते थे ये जीवन के दो संग लगातार चलती रहते हैं पर यहां जो एक दिक्कत आई है वो दिक्कत ये है कि वमनों का जो संग है वो संग तो चल रहा है पर समनों का संग जो पहले चलता था वो गायव हो गया यहां से हमारा पतन होना सुरू हुआ क्योंकि अगर संग जब तक रहता है तब तक पतन नहीं होता है यह बात हम बार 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 बताते हैं इस बात को ब उधारन वो भी समझाते हैं और बताते हैं पर लोगों को यकीन नहीं होता है और यकीन ना होने का जो कारण है वो लोगों के खुद के लालच है ऐसा नहीं है कि वो समझते नहीं है बात वो वही कहते है पर जब लालच की बात आती है तो वो लालच उनको कहीं और ले जाता है इसके बहुत सारे उधारण हमने यहां लाइब भी देखे हैं, लाइब इसलिए देखे हैं, कि संग की बात समझ में आ रही है, वेक्ती संग में आना चायता है, पर वो किसी वेक्ती से अटैच है, जोड़ा हुआ है, और उसको यह उमीद है कि यह वेक्ती पावरफुल है, य वेक्ती कहीं दलाली से, कहीं से मेरे बेटे का या मेरी बेटी का कोई नौकरी वेक्री लगवा सकता है, इसलिए यह जानते हुए भी कि संग के साथ चला जाता है, संग के साथ नहीं जाता है, यह किसी को यह लगता है कि अगर मैं संग के साथ जाँगा, तो मेरी जो आइड वमनों के ये जाल हैं और वमन संग के ये जो नैट हैं ये जाल हैं इनको काटने में हमें जादा देर नहीं लगेगी अगर हम सारे खटे हो जाएं उन कबूतरों की तरह जो जाल को ले उड़े और सारे खटे हो गए और सारे के सारे जाल को ले उड़े और बाद में जाल को च आधे कबूतर उड़ने के लिए मना करते हैं और आधे कबूतर उड़ने के लिए त्यार हों तो क्या होगा कि जो आधे कबूतर उड़ेंगे एक साथ और आधे उड़ेंगे नहीं जाल में फसे हुए तो उनका बजन भी जाल में पड़ेगा और जाल में उड़ने की बजाए वो और ज़्यादा फस जाएंगा इसलिए संग का सबका साथ होना बहुत जरूरी होता है यहां जो नए लोग हैं क्योंकि 186 लोग हैं और 186 लोगों में कुछ लोग पुराने हैं कुछ लोग नए हैं पुराने लोग सब जानते हैं कि समण संग क्या है और क्या नहीं है पर नए लोग नहीं जानते बहुतों को तो समण सब्द का भी पता नहीं है कि समण सब्द का मतलब क्या है और संग का मतलब क्या है बुद्ध का फोटू लगा देखते हैं तो सोचते हैं कि ये कोई बुद् धर्म की बात करते हैं, बुद्ध धर्म फैला रहे हैं, हम कोई धर्म फैला रहे हैं, जबकि बुद्ध ने खुद कभी जिंदगी में कोई धर्म नहीं बताया, पर वो इसलिए बताते हैं, ताकि उनके संठन बचे रहे हैं, यहां जो काम चल रहा है, पिछले कई सालों से, ल लोगों को बड़ा आराम था, लोगों को नौकरिया मिल जाती थी, लोगों को खाने पिने की कोई दिक्कत नहीं थी, महंगा इतनी ज्यादा थी नहीं, जो सरकारी दफ्तर हैं वो बिके नहीं थे, उनमें नौकरिया मिल जाती थी, इसलिए जो जागरुक लोग थे, उनको एक टुकडा मिल जाता था, एक रोटी मिल जाता था, ठीक ऐसे जैसे गली के अंदर कुता जो होता है, वो तब तक भूगता है, जब तक उसे हड़ी ना मिले, जब उसे हड़ी मिल जाती है, तो उस हड़ी में वो लग जाता है, जबकि सब जानते हैं कि हड़ी के अंदर मास नही है यह बड़े कमाल का फिनोमिना है कि यहां जितने भी लोग है हमारे उनको हड़ी मिली है और वो अपना ही कुन पी के सोच रहे हैं कि हड़ी मैंसे फूर निकल ला है और मास हरा है तो वो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो स्वाभी मानी होते हैं और जो उनकी हड़ी और मास के च जाता हैं कुटों की संक्या कम है इसलिए यह पहाँ करनी जरूरी है कि इन्न의inasmosan typing को पहचानने के लिए जानने?!? कि यह बहुत महत करनी पड़ती पक्छा किपा स्भा स्फ्वरा अपने सेलफ के recentप। कुछ भी कर सकते हैं जो अपनी जट के लिए अपने बच्चों के लिए अपने सौभी मान के लिए अस्तित के लिए हर सेक्रिफाइज करने को त्यार हैं और जो कभी किसी छोटे राग द्रेस में या चोटे मोहमाया में या MPML या प्रसिंसा या पद्य या पोश्ट या मन्च या मालाई के लालच में नहीं पढ़ते हैं और ऐसे लोगों को संख्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है क्योंकि ऐसे लोग उस जगे को तलास करें जो उनकी जगे है और वो जगे समर संगे बहुत साथ लोगों को बुरा लगेगा कि हम ऐसे लोगों को ऐसा बोलते है बोला हमें इसलिए पढ़ता है क्योंकि वो लोग समण होते हुए भी ववनक का वहवार कर रहे हैं और ऐसा नहीं है कि वो जानते नहीं है उनको संग चाहिए उनको जादा लोग चाहिए हर एक राजनतिक पार्टी ये कहती है कि उसको बहुमत चाहिए यानि बहुत सारे लोगों का मत चाहिए तो बहुमत मिले कैसे सारे लोग बहुमत देने को तियार हैं पर देंक इसको सारे लोगों ने इतनी सारी हैं पार्टी बना रखी हैं और पार्टी बनाने के बाद फिर वो अपने जात के नाम से, अपने रिस्दारी के नाम से, अपने पैसे के नाम से, अपने रुत्वे के नाम से, पैसा फैक कर, लालस दे कर, दावत दे कर, कोई रिस्वत दे कर, कोई साड़ी दे कर, को औरों का काम हो जाए और ये बहुमत वाले लोग अल्पमत में आ जाते हैं साल दर साल साल दर साल हर साल तो कौन कहेगा इनको और कौन नहीं कहेगा इनको कि भई तुम्हारी अकल कहा है क्या उनमें अकल नहीं है जब वो चुनाम में खड़े होते हैं राजनितिक पार्टी बनाते हैं तो कौन कहेगा कि वो बे अकल है पर सोसाइटी और संग और सारे लोग अगर मिलके अनलेसिस कर रहे हैं और हमारे बच्चों को मरवाते जा रहे हैं दोनों बातों में से कोई सी बात प्रकरेंगे पर हमें कोई फाइदा नहीं हम दोनों बात भी करेंगे तो भी हमारा कोई फाइदा होने वाला नहीं है हम बात ना भी करेंगे तो भी हमारा कोई फाइदा होने वाला नहीं ह पर हम इखटे हो जाएंगे तो हमारा फायदा है वैसे ही जितने सामाजिक संग्ठन हैं वो सारे के सारे सामाजिक संग्ठन हमारे सामाज को एक बहुत बड़िया जिंदगी देने का आस्वासन देते हैं और ये संख्या में बहुत जादा है पर कमाल की बात ये है कि ये सारे आसोसन देते हैं और सब ये कहते हैं कि एकटे हो जाएए और एकटे होंगे तो आपको कुछ मिलेगा पर ये कभी खुद एकटे नहीं होते और हम भी ऐसे मुर्क लोग हैं कि इनके जहां से में आ जाते हैं और इनकी अलगला गुरूप में प जो हमसे यकिन ले लेके जाते हैं और जो हमें सम्मेले Das呢 बलाते हैं और अपने भाजलों को बिलाते हैं हमारी इतनी हिमत नहीं है कि हम उनसे काउंटरपution पूर्च सके हैं कि भी अलग अलग रहे कि तुम कौन से समाज का कैसा अभला करोगी तो हमें उन से लिड़ना चाईए या अपने आप लड़ना चाईए या हम को तैय करना चाईए that दुस्मन कों है? हम अपने आपके खुद दुस्मन हैं या जो संगथन चला रहे हैं, सामाजी संगथन जो लोग अलग अलग टुकलों में बाढ़ रहे हैं, वो दुस्मन हैं, गान दुस्मन हैं या दौनु अकलबबं भे या दौनु ब달ुज। हैं इसको रात पर सोचना चाहिए हर एक वेक्टी को सोचना चाहिए क्योंकि अलग-अलग संग्ठन रहने से हमारा कोई फायदा नहीं होने वाला है और हम भी फिर भी चले जाते हैं ये ठीक ऐसे है जैसे सराव या अफीम या गाजा नुकसान देता है खुब जानते हैं हम के पड़ा नुकसान देता है मगर फिर भी हम गाजे या अफीम और सराव की दुकान पर चले जाते हैं पैसा भी ख्रच करते हैं नसा भी करते हैं और साम को आके अपने बच्चों को भी पटाई करते हैं और फिर अगले दिन यह कहते हैं कि अब नहीं जाओंगा और फिर चले जाते हैं यह ऐसा ही नसा है जो गोल-गोल के पलाया जाता है इससे दूर रहिए और काउंटर कोशन कर पड़ेगी और लोगों को ये कहना पड़ेगा क्या आपने अपने संग्ठन से बाचित की क्या संग्ठन के नेता से बाचित की या पदाधीकारी से बाचित की तो जब आप बाचित करेंगे तो वो बड़े अच्छे अच्छे आपको धरण देंगे नेता लोग हैं चालाक ल लेते हैं तो अकल तो है अगर बिना कमाए अगर वो पैसा ले रहे हैं और बिना कमाए अगर उनको चंदा मिल रहा है और बिना कमाए उनके बच्चे पल रहे बिना मेहनत के उनको पैसा आता है और हम थाली में रखके लिफावे बंद करके उनको पैसा देते हैं तो वो हम से लिए अकलबन्द तो है क्योंकि जैसे हम द्रामन को कहते हैं जो वमण हैं कि वह बड़ा अकलबन्द है वो घर बैठे बैठे पैसा कमाता है और उची पॉजिसन पे है ये भी वोई काम कर रहे है एक हम नहीं है जिनको कोई नहीं पूसतरा तो हम से ज्यादा अकल बंद वो है तो हम कितने और बेफकूप बने ही यह हम को सोच ना है कि सब कुछ हमारा जा रहा है चाहें वो ब्रहम्ण ले मंदर में और चाहें यह लोग संटर में लेए चंदा लेए दोनों में बात बरावर है, दोनों में कोई बमन है, इतना संतर है, पर दोनों का क्रिया कलाप एक सा है, और दोनों से कोई परणाम नहीं आता है, जो परणाम आता है, वो उल्टा ही आता है, आप चाहो तो अनिलेसिस कर लो, मंदर में जो पैसा गया, वो भी नुक्सान पहुचाता है, बमन को जो पैसा गया, वो भी प्ताफ फिलाई है हमारे तो संध्धन न हैं बड़ा काम् है हमारे संध्धन हम की विश्वे विश्व ओछ तो आज हम सब कुछ चल रहे हैं तो थोड़ा सा भुक जाएए थोड़ा सा ऽमजीए बात को सारे जो इतने भी संधन हैं सामाजिक हैं या आर्थिक हैं या लड़कों के दलवल के हैं या सरकारी करबचारियों के हैं या धमिकों के हैं या दिक्तूं के हैं या बिकुणियों के हैं या लड़कों के हैं या जिसमी तरह के हैं आप बताओ कि सारे के सारे संख्धनों से कौन से सम्मिधनिक अधिकार बढ़े पहले इस पर देखे बढ़े तो आप यह पाओगे कि जब से बावा साहब में संख्धन बनाया है एक भी अधिकार नहीं बढ़ा है और जो बावा साहब सम्मिधन में अधिकार देखे गए थे वो मिले भी नहीं है इतना भी अगर यह संख्धन कर देते कि जतने अधिकार वो देखे गए है उतने भी मिलते रहते तो हम तो थोड़े में भी काम चला लेते काम चलना था हमारा पर वो भी बंद हो गए और इतने में भी बात नहीं बन रही है, तो सारे संग्ठन मिलके ये देखें, सारे लोग देखें, जो संग्ठनों के हैसी है, कि पिछले 70 साल में अधिकार गए तो नहीं है, अधिकार कम तो नहीं हुए है, खतम तो नहीं हुए है, क्या संविधान खत्रे में तो नहीं है, क्या कि सम्जान को बचाना है अरे बही पैसा कान कूसे बचा है कि सम्जान का मिदधा कॉटओगे सम्जान कि बचा सम्जान के आगेن अब हमारी चलेगी चलेगी आऊ मेरे लिखा हुआ है आप नहीं बनाया है आपके लिए ही और आपका ही हूँ तो मैं तो कहीं आप से बाहर हूँ नहीं पर सर्थ यह है कि आपको एक 50% एखटे होके आना पड़ेगा तो दो अपरेल अठारे को जब सारे एखटे होके आए तब एक राइट बचा और अगर चार घंटे भी एक करने जानते हैं तो हमें कुछ लोग सिखाते हैं राजनीती माश्टर चावी है राजनीती माश्टर चावी है राजनीती माश्टर चावी है अरे अगर राजनीती माश्टर चावी है तो पैसा क्यों लेते हो राजनीती करो बोट लो खाली पैसा क्यों बांगते हो हमसे क्य क्यों करते हो जब मास्टर चावी राजनीती है तो खाली हम से बोट ले लो बात खतम करो पर मास्टर चावी राजनीती नहीं है इसको जो नए लोग है वो ध्यान से सुनें कि हमारी एक भी राजनीतिक सीट कभी खाली नहीं रही पूरे भारत में जब से सम्विनान लाग हु के से नीकलती हैं रोस्टर बदल दिया है अब हमारी वेकनसी नहीं आती है towards निक पओते हैं अपने लोगों भड़ते जाते हैं हमारे सरकारी जो दफ्तर हैं वो सारे सारे खाली पड़े हुं हमारी वेकंस्ट खाली पड़े हैं धफतरी बेज़ दिया था कि हमारे लोग पॉलिटिकल राइस्टन हमनेट परशेंट से उपर भी चला जाता है जब कोई आदमी जो जन नॉन जर्नल का होता है रिजर्व कैटेगरी का होता है और वो जर्नल की सीट से लड़के आता है या जीत के आता है तब उसका पसंटेज बढ़ जाता है इस सारे सारे पॉलिटिक कि प्रमुख लोग रहे हैं समर्ण लोगों में चाहे वो बीसी हैं चाहे वो एसी हैं एक तमिलाडू को छोड़ दो तो वहां भी हमारे राइट्स नहीं बचे हैं बलकर उन लोगों के हाथ से ही राइट्स खतम करवाये गए हैं और जहां-जहां समर्ण लोग तो पोजिशन पोजिशन जहां के बाद में कोई पोजिशन नहीं है चाहे वो नियाले की है चाहे वो जुडिसी की है चाहे वो लेजिटिकल की है चाहे वो ब्रकेसी की है तो उनके हाथ से ही हमको कटवाया गया है ताकि हम शिकायत नहां कर सकें यह धारण है आपको बता रहा हूं revolution नहीं करोगे तब तक आपका political revolution नहीं हो सकता और यही दुनिया का सिधानत है और यही बावा साब ने भी कहा है पर लोगों ने पैसा लेने के लिए धंदा करने के लिए और नेता बनने के लिए हमारे दिमागों में डाला जो गलत sentence है जिसको बहस करनी आ जाए हैं बहुत जानकाल लोग हैं को बहस कर लेंगे इसलिए यह बात दिमाग से निकाल देनी चाहिए कि यह political जितनी भी चीज़े हैं यह political हमें फाइदा देने वाली है यह तब फाइदा दे सकती है जब आपका system हो जब आपका संग हो कोई कहता ऐसा कैसे हो सकता है अरे ऐसा कैसे नहीं हो सकता है जो आज के समय political power में लोग powerful है उनके पीछे उनका संग खड़ा हुआ है जब तक संग उनके साथ रहेगा उनकी political power नहीं हिलती कहीं से भी दुनिया की तागत दर्ज़े होदा हो जाए पूरे दिन दूसरे के संगicism को गाली ब्रकते रहते हो आपका संग कहा हैं आप तोक का मुकाबला करने चले हो और बंदू करने चले हो बगो बै कोई आदमी आपको पागल कहेगा मैं तो कहता नहीं लोग कि बुरा मां जाते हैं कि हरु बार पागल कहते हैं पर कोई करूँगा अरे पागल हो गया वो पानी में चलेगा थल से ना जमीन पर रहेगी कैसे मुकाबला कर लोगा हो तो आएगे नहीं वैसे ही ठीक संग का मुकाबला संग से हो सकता है संग्धन का मुकाबला संग्धन से हो सकता है व्यक्ति का मुकाबला व्यक्ति से हो सकता है नेता दिन से संग के वारे में परचार परसार कर रहे हैं और अब तो किताब भी आ गई है एक दो दिन में किताब छप गई है एक दो दिन में आपके हाथ में आ जाएगी तो सब को बता रहे हैं हैं और मेरे जैसे हजारों लोग बता रहे हैं बार बार बता रहे हैं कि भाई संग के अगर आप दुनिया के सबसे बड़े संग बनाने वाले को जानोगे तो वो बुद्ध है गुद्ध ने दुनिया के सबसे बहती नियम बनाए इनी नियमों को देखके सब लोगों ने संग सीका है अगर आप देखा चाओगे कि संग कहा है तो बावा साब ने संग बनाया नाइटीन टुर्टी सेवन में 1927 में 1927 संग बनाया संग आप अगर पैरियार साब को और बावर जो लोग हैं जो हमारे विप्री तो विरोधी हैं उन्होंने भी संग बनाया है तो संग के ही काम्यावी मिलती है ये तो बात है और जिन जिन लोगों ने संग्ठर बनाया है उन्होंने छोटे मोटे अपने परिवर्टन तो किये हैं को कि संग्ठर के वो मालिक हो पर समाज का पूरे पूरे समुधाय का पूरे पूरे देश का कायप प्रट नहीं कर सकते अंग्रेजों को भगाने की लिए भी यहां संग बना और उस संग में सारे लोग हुआ करते थे उस समय हिंदू, मुस्लिम, सिक्षाई, सारे के सारे संग में आये, एक संग बनाया तब इतना बड़ा देश मुक्त करा पाए अगर वो संग नहीं बनाते तो अलग-अलग पिटते रहते पर संग बना एक आदमी पिटता था तो उधर से सारे खड़े हो जाते थे पर अंगरेच चले गए तो संग का वो टेंपरेटी काम खतम हो गया फिर अलग-अलग लोग हो गए मुस्लिमों ने अपना मुस्लिम लीग बना के अलग संग बना लिया बागी लोगों ने अलग-अलग संग बना लिये तो दुनिया का सबसे बहती संग अब तक हमारे पास होता और हम उसके संगी होते और उसमें काम कर रहे होते तो ये जो हम ये माधा पच्ची करना है इसकी बजाए आप और हम बैठके यहां Hollywood की और Hollywood की picture देख रहे होते अपने बच्चों के साथ में ये माधा पच्ची नहीं कर रहे होते ये माधा पच्ची हमें इसनी करनी पड़ रही है ये महनत इसनी करनी पड़ रही है क्योंकि हमारी जो पूरवज है जो बावा साब के बाद के सक्सेसर है उन्होंने संग्ठर बनाए संग्ठर नहीं बनाए बार बार बोलते हैं इस बात को के संग के बिना मुक्ती नहीं है इसलिए इस बात को अच्छी तरह समझें कि संग बनाना क्यों जरूरी है इसका एक छोटा सा उधरन समझें अभी क्या हो रहा है कि भारत के अंदर नौजवान सबसे जादा है जो 25 से लेके 35 साल के आयू के लड़के हैं उनकी संग्या लड़कियों की संग्या सबसे जादा है और हमारे समझ में जो लोग हैं उनमें नौजवानों का सबसे जादा संग्या है और नौजवानों का ये देश है पूरी दुनिया में अगर नौजवानों का कोई देश है यहनी जवान देश है तो भारत है पर इन जवान देशों के इन जवानों को कामपनी लगा जा रहा है एक नीती के तहट में इनका काम छिन लिया गया है और यह बहुत जल्दी बोड़े हो जाएंगे अभी तो यह व्यक्ति के पीछे खड़े हुए क्योंकि होना ही होता है एक समय आता है कि कोई न कोई व्यक्ति कोई भी निकला है जब समय आता है तो उसके पीछे लोग खड़े हो जाते हैं इस उमी से तो सोटकर रास्ता क्या अपना आया वही जो उनके दमाग में सबके भरा हुआ जो बुलकुल अंजान लोग ते, जिनका कुछ नहीं पता कैसा होता है, वो छेतर पे उतर गे, और वहां जाके उनके हाथ का खिलोना बनगे, बनने ही है खिलोना, क्योंकि संगतों पीछे है नहीं, चला उनको कोई और रहा है, चलो वो कहीं और रहे हैं, बहुत जल्दी वो म बन जाएगा उसको पुलिस पुलिस ठोक ठाक देगी और वो अपना जेर्वेल में पड़ा रहेगा और उसके बाद में वो जनरेशन खतम हो जाएगी और फिर यंग जनरेशन दुबारा आने वाली नहीं है इसलिए यंग जनरेशन को बचाने के लिए ये समझाना बहुत जर अपने में ये बात समझ में आती है तो जितने नौजवान हैं उनके बहुत सारे टुकड़े हमारे जो संग्थन नहीं किये हुए है पर नौजवानों को ये बात समझ में नहीं आ रही है कैसे नहीं समझ में आ रही है जितने भी संग्थन हैं भारत में चाए वो साउथ इं पर वो डाउन हो गई, खतम हो गई, उन नौजवानों का पता भी नहीं है, ऐसे ही नौजवान साल दो साल उपर उठते हैं, उसके बाद उनका पता नहीं चलता हवा भी नहीं चलती हैं कि वो कहा गए कहा नहीं गए, या तो उनको कोई पार्टी खा जाती है, या उनको कोई संठर बने हुए हैं जितने राजनितिक पार्टी हैं उसने नौज़ानों के यूबाओं के दिल बना रखें हैं जितने सामाजी इनलोग नोगे हिंग वी ह्मारे जो यू यूवा हैं वो शामिल हैं तो हमारा जो यूवा सारा समण है पर नाम का समड़ है उसको सेंकडों हजारों टुकडों में तोड़ा हुआ है और वो जितने भी संगठन है वो उन युवाओं को ऐसा ब्रेन वाश करते हैं उनके दिमाग में ऐसा डालते हैं कि बस मैं और मेरा संगठन आपका जो नेता है वो और उसका संगठन बस जीना इसके लिए और मरना इसके लिए है और उनको जल्दी बहुत होती है इसलिए वो सोच नहीं पाते उनका ब्रेन भी डबलप नहीं है पुरानी हिस्ट्री कोई बताता नहीं पढ़ने का उनको आलस होता है समझदारी उनमें है नहीं तो बताए कौन उनको ये काम समड़ संग कर लोगे और कौन सा मनसूबा फूरा कर लोगे तुम्हें कौन सी नक्ति मिल जाएगी और कैसे मिल जाएगी ये बात जब तक आप अपने युवाओं को समझाओगे नहीं और बताओगे नहीं पर बताएं कैसे समझाएं कैसे क्योंकि युवा तो उल्टा सवाल कर देगा वो कहेगा भाई हम तो यूबा हैं, हम तो अलग अलग भठके हुए हैं, पर तुम तो सारे परिपक हो, तुमने इतने सारे संटन क्यों बना रखे हैं और तुम इतने सारे संटनों के पीछे क्यों हो, और वो जो बुजरुग लोग हैं, उनसे भी इसी सवाल करेंगे, कि यही अलग अलग रहने से हम किसी भी हालत में जीत नहीं सकते, चैया दुनिया इधर से उधर हो जाए, तो भी नहीं जीत सकते, यह प्रकति का सिधानत है, और यही समर्संग का उद्देश से है, कि सभी लोगों को एक साथ लेके आना, और यही समर्संग ने पहले भी किया था, और यही समर्संग लगातर कर रहा है, और इसी में उसको काम्यावी मिल रही है, तो इस काम्यावी में जो रुकावट है, वो रुकावट भी आ रही है, कोई कह सकता है जी के वमल रुकावट कर रहा होगा, वमल नहीं आता हमको जोग निकलिए, वमल कभी नहीं कहता हम से कि अपने लड़कों को तो मनत्रिस लाग संथनों में तोड़ दो वमण कभी हमसे नहीं कहता है कि तो मलग संथनों मनाओ वमण तो कुछ कहता है नहीं उसना तो कभी रोका है नहीं तो हमारे संथनी हमारे दुस्मन हुए हुए हैं हम तो जीते पड़े हैं पर हमारी हाज का कारण हमारे खुद ताउ चाचा है जो ताउ चाचा है इनी से तो लड़ना है अगर इन से जीत गए तो फिर वमण कुछ नहीं कहता हूँ तो सलाम करने के लिए 24 घंटे तयार है बहुत इमानदार है उसने पहले भी कहा कि मैं तो याचक हूँ याचना करता हूँ मांगे खात है आप लड़ना बंद करो आप जुड़ना सुरू करो जो जो जुड़े हैं वो जी जीते हैं जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं जहां जहां जुड़े हैं वहां वहां जीते हैं अगर आप जुड़ोगे नहीं त प्रकति का सिध्धान्थ है किसी प्रकति के सिध्धान्थ पर हम चल रहे हैं और ये इस बात के लिए कोई व्यक्ति आस तक हमें नहीं मिला जिसने ये कहा हो कि जुड़ने का काम गलत है नहीं जुड़ना चाहिए और यहां तो हम जो जुड़ रहे हैं हमारे तो नियम बेतने अच्छे हैं पुराने वाले कि हम किसी से पैसा भी नहीं लेते और ना किसी को पैसा देते ना कास्ट का कोई प्रैक्टिस होता है ना पद है ना पोस्ट है ना मंच है ना माला है ना यहां परधान है ना यहां कोई अधक्ष है ना यहां कोई राजा है ना कोई रानी है ना व नियम कभी बदलेंगे नहीं, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए, इससे ज़्यादा भी अगर किसी को चाहिए, और किसी के दिवाग कुछ है, तो आए और आके बताए, संग करने लिए 24 गंटे तियार है, संग की ये खास बात है, कि संग अच्छी बात को एक मिनट में पकड देता है, पकड़ने में भले ही एक मिनट लगाता है, क्योंकि बहस तर्क होता है, पर गलत बात को छोड़ने में एक सेकंड लगाता है, साई लोग कह देते हैं, एक साथ ही अनुमोदित हो गया, सादू सादू हो गया, इस गलत बात को फैंको, गलत वेक्ती को फैंको, गलत चीज़ को भेंको और अच्छी को शुपार करो इसलिए हम दिन दूनी राज चोगी त्रक्षी से बढ़ते जा रहे हैं और आगे बढ़ते जा रहे हैं पर काम सब को करना पड़ेगा क्योंकि संग की एक खास बाद ये भी है कि संग में एक व्यक्ति काम नहीं करता है क्योंकि व्यक्ति बाद है नहीं इसलिए संग काम करता है और संग में सारे लोग आते हैं इसलिए जो काम अभी तक स्टार्ट नहीं किया जिन्होंने वो कमर कसल और काम करें क्योंकि यहां व्यक्ति बाद नहीं है अगर व्यक्ति होता है तो फुर तो वही काम करेगा यह तो संग बाद है सब को काम करना पड़ेगा संग को नमन करना पड़ेगा संग के आगे जुपना पड़ेगा संग को नमामी करने पड़ेगी संग सबसे बड़ा होता होता है संग का आदे सर्वोपर ही होता है संग को सलाम संग को सलूट जैभीन नमुद्धाय धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना right है इस पे कि हम इसको load कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी दूतियं पी धम्मं मर्सेनु गच्छाम। दूतियं पी धम्मं सर्नं गच्छाम। दूतियं पी संगं सर्नं गच्छाम। दूतियं पी सर्नं सर्नं गच्छाम। ततियं पी बुद्धम सर्णां गच्छामी ततियं पी संदं सर्णां गच्छामी